यूं तो गुरुजी के किस्से काफी मशहूर हैं, जिसे हर कोई बार-बार सुनना चाहता है, लेकिन आज हम ऐसा किस्सा बताएंगे जिसे जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे। गुरु नानक देव जी ने एक बार सूखी जमीन पर पानी का बहाव लाकर चमत्कार किया था। ये किस्सा उन दिनों का है जब गुरु नानक देव जी उस जगह गए जो आज UTTARAKHAND के नाम से जाना जाता है। अपने शिष्य MARDANA के साथ गए थे। एक बार की बात है, कुछ संत गुरुजी से उनके चमत्कारों को लेकर बेहद चिढ़ने लगे, जिसके बाद गुरुजी के शिष्य MARDANA को प्यास लगी, लेकिन संतों ने सारा पानी सुखा दिया था। ये बात MARDANA ने गुरुजी को बताई और पानी मांगा। गुरुजी ने MARDANA को पास की बहने वाली नदी से लकड़ी के सहारे जमीन पर लकीर खींचकर लाने को कहा और इस दौरान पीछे मुड़ने के लिए मना किया, लेकिन लकीर खींचकर आते समय MARDANA ने मुड़कर देख लिया और बहता पानी वहीं रुक गया। जिसके बाद गुरुजी ने संतों को कहा कि नदी का पानी मैं इतने आगे तक ही ला पाया हूं, बाकी का पानी आप सभी खींचकर आगे ले आइए। लेकिन संतों की पुरजोर कोशिश के बाद भी पानी का एक बूंद वहां से नहीं हिला। उस जगह पर गुरुजी की कृपा से BAOLI SAHIB की स्थापना की गई। ये BAOLI SAHIB UTTARAKHAND के गुरुद्वारे NANAKMATTA से कुछ ही दूरी पर स्थित है। गुरु नानक देव जी ने अनगिनत चमत्कार किए और उनके द्वारा लोगों की मुश्किलों को भी हल करके दिया। ऐसे भी और भी कई सारे किस्से हैं जो गुरु नानक देव जी के हैं और उन्होंने अपने चमत्कार से साबित किया कि वाकई में ऐसी शक्तियां मौजूद हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें comment सेक्शन में comment करके जरूर बताइएगा। बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।